हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम डिफरेंट तरीके के छोले की रेसिपी लेके आई हूँ। शायद आज से पहले आपने इस तरह से नहीं बनाया होगा और न खाया भी होगा। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बनाना भी काफ़ी इजी है और कम तेल में बन के रेडी हो जाता है। तो फिर चलिए बनाते हैं। छोले बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक कटोरी छोला और उसको रात भर भिगो के छोड़ देना है। रात भर में ये अच्छी तरह से फूल जाता है। अब देखिए, हमने एक कटोरी छोला को भिगाया था, ये बढ़ के डबल हो गया है। तो क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस छोले को हमें उबालना है, उसके लिए कुकर लेंगे और कुकर में सारे छोले को डाल देंगे। अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो आज मैं डाल रही हूँ एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, दो लौंग और थोड़ी सी दालचीनी। इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में ही डाल देंगे नमक और डालेंगे थोड़ा सा सूखा आंवला। सूखा आंवला डालने से कलर थोड़ा सा ब्लैक आएगा, बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट भी आता है। अब इसमें आधा कप पानी डाल के ढक्कन बंद कर देंगे। अब ये चना अच्छी तरह से उबल जाए, उसके लिए क्या करेंगे, एक चौथाई चम्मच खाने का सोडा डाल देंगे। खाने का सोडा डालने से चना बहुत जल्दी एकदम उबल जाता है, टाइम बिल्कुल नहीं लगता है। अब ढक्कन बंद करके तीन सीटी तक उबालेंगे। तीन सीटी में ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। जब तक काबुली चना उबल रहा है तब तक एक प्याज का मसाला बना लेंगे। उसके लिए क्या करना है, दो मीडियम साइज़ का प्याज लेना है और लंबे में कट कर लेना है। अब एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है। अब ये तेल गरम हो गया, अब इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज डाल के एकदम हमें गोल्डन होने तक प्याज को भूनना है। आज मैं यहाँ पे एकदम डिफरेंट तरीके से छोले बना रही हूँ। शायद आज से पहले आपने नहीं बनाया होगा, बहुत अच्छी रेसिपी है और शायद आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगी। अब ये प्याज पूरी अच्छी तरह से भुन चुका है, गोल्डन हो गया है। काफ़ी कम तेल में ये बन के रेडी होता है। हमने एकदम कम तेल दिया और उतना ही तेल में इसे बस चलाते हुए भूना है। बस हमें प्याज को इतना ही भूनना है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब ये प्याज पूरी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद ही हम इसे पीसेंगे, क्योंकि गर्म में पीसेंगे तो ढक्कन खुल जाता है। अब सारे प्याज को हमने जार में डाल दिया है। अब क्या करेंगे, दो चम्मच दही लेंगे। दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए, ताज़ा दही होना चाहिए। अब इसे पीस लेंगे। अब ये प्याज और दही का पेस्ट बनके रेडी हो गया। जब तक हमने मसाले भूना तब तक है ये छोला भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया। अब क्या करेंगे, सारे खड़े गरम मसाले जो हमने डाला था और आंवला अब सारे को निकाल लेना है। यदि आपको मसाला का फ्लेवर पसंद है तो आप कुछ खड़े गरम मसाले को छोड़ सकते हैं, लेकिन सारा आंवला को निकाल देना है। अब देखिए हमने सारे को निकाल दिया है। अब ये सारे मसाले को साइड में रख देंगे। अब फिर से वही कढ़ाई लेंगे प्याज वाला, उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। सरसों का तेल आज मैं डाल रही हूँ, आप चाहें तो जो भी तेल खाते हैं वो तेल डाल लें। अब तेल को गर्म होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे।
अब ये तेल गरम हो गया, अब इसमें आधा चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता डालेंगे। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और अदरक लहसुन को भून लेंगे दो मिनट के लिए कि इसका हल्का सा कच्चापन जो पानी है वो सूख जाए। बस अब ये लहसुन और अदरक भून गया है। अब इसमें दो मीडियम साइज़ का टमाटर लेंगे और रफली चॉप करके डाल देंगे। पीस के नहीं डालना है, कट करके डालना है। बस अब डाल के दो मिनट के लिए भूनेंगे। अब टमाटर को गलने के लिए नमक डाल देंगे, साथ में ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच कसूरी मेथी। अब इन सभी को मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी गल जाता है। बस अब मसाले को दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे कि मसाला भी भून जाए और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाए, गल जाए। अब ये टमाटर अच्छी तरह से भुन गया। भुनने के बाद आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है और एकदम सॉफ्ट हो गया है, मैसी भी हो गया है टमाटर। अब जो हमने प्याज को पीस के रखा था उस प्याज को डाल देंगे। जब प्याज को डालेंगे तो गैस का फ्लेम मीडियम रखें क्योंकि इसमें हमने दही डाला है। बस अब इस तरह से डाल के भूनना है। तब तक भूनेंगे जब तक इससे हल्का हल्का तेल नहीं छोड़ने लगता है। एकदम डिफरेंट रेसिपी है, शायद आज से पहले आपने इस तरीके से छोला नहीं बनाया होगा, तो नहीं बनाया होगा तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से छोला बनाएंगे तो तेल तो कम लगता ही है, साथ में जैसे रेस्टोरेंट में ढाबा में छोला मिलता है ना, बस एकदम सेम वैसा ही टेस्ट आएगा। अब ये मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। अब जो हमने छोले को उबाल के रखा है उस छोले को डाल देंगे, पानी सहित ही डाल देना है। बस अब डाल के मिक्स करेंगे। तो अब ये छोला मिक्स हो गया। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। हरी मिर्ची मैं बाद में डालूंगी। इसमें गरम मसाला पाउडर मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमने खड़ा गरम मसाला डाला था तो सारा फ्लेवर आ गया है छोला के अंदर। साथ में ही डालना है आधा चम्मच छोला मसाला। यदि आपके पास छोला मसाला नहीं है तो किचन किंग मसाला डालें क्योंकि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यदि आप ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल बनाना चाहते हैं तो ये पैकेट का मसाला ज़रूर से डालें। अब एक कटी हुई लंबे में हरी मिर्ची डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है। बस पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और उबलने के लिए पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे कि मसाला अच्छी तरह से पक जाए। अब ये छोला बन के रेडी हो गया है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यम्मी और डिलीशियस दिख रहा है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। जब आप इस छोले को खाएंगे ना तो बिल्कुल भी हैवी नहीं लगेगा, क्योंकि जब हम छोले कुलचे खाते हैं या छोले भटूरे खाते हैं तो बहुत खाने के बाद हैवी लगता है, लेकिन ये खाने में एकदम हैवी नहीं लगता, एकदम लाइट लगता है। अब थोड़ा सा इसमें डाल देंगे धनिया पत्ती।
अब लास्ट में हमें क्या करना है, अब एक पैन में दो चम्मच घी गरम करेंगे। जब घी गरम हो जाएगा तो उसमें कटी हुई लंबे में अदरक और आधा चम्मच किचन किंग मसाला डालेंगे और छोले के ऊपर डाल देंगे। क्योंकि ढाबा में अक्सर छोले के ऊपर तड़का लगाया जाता है तो पूरा टेस्ट उभर के आता है। अब इसके साथ आप पराठा खा लें या फिर राइस खा लें या कुलचे या भटूरे, कुछ भी खाएंगे बहुत ही ज़ोरदार लगेगा। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।